नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari Today News पर। आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आया हूं जो कि निकल के आ चुका है पोस्ट ऑफिस की तरफ से। लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, कैसे इसके लिए अप्लाई करेंगे, कौन-कौन कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। सो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखना। आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिलते रहेंगे और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूँ तो और भी बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पे जाके आपको सिर्फ टाइप करना है मीत एकेडमी, ठीक है। फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, वहीं से आपको सारे जॉब रिलेटेड अपडेट जो है मिल जाएंगे, आप चेक करके वहाँ से अप्लाई भी कर पाएंगे। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर। बाकी आपके मन में कोई भी डाउट है किसी भी तरह का तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चलते हैं अपडेट के ऊपर। सबसे पहले बात करें तो notification ministry of communication department of post की तरफ से, जिसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन जो है वो करने होंगे। इसके लिए मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं और दोनों के लिए वैकेंसीज जो है आउट की गई हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ एप्लीकेशन फ़ी की, तो यहाँ पे आपके हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है, वो भी सिर्फ और सिर्फ general, OBC and EWS candidates के लिए। जो कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी जैसे कि SC, ST and other reserve candidate हैं उनके लिए यहाँ पे नील रहने वाली है। यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी है वो सिर्फ और सिर्फ आप ऑनलाइन सिर्फ जो है वो पे कर सकते हैं, जिसमें आपका डेबिट कार्ड आता है, ठीक है, आपका क्रेडिट कार्ड है वो है, ठीक है, या आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है। तो और इसमें आप ज़रूर से ऑनलाइन ही अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पे जो वैकेंसीज़ हैं उसमें सबसे पहली वैकेंसी है एमटीएस, मतलब कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की, जिसके लिए सैलरी अट्ठाईस हज़ार उनचास रुपये रहने वाली है। उसके बाद है पोस्टमैन की, जिसमें इक्कीस हज़ार सात सौ आपकी सैलरी रहने वाली है। मेल गार्ड की इक्कीस हज़ार सात सौ रहने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे वैकेंसी वाइज क्वालिफिकेशन की, तो एमटीएस के लिए है ट्वेल्थ पास कैंडिडेट, पोस्टमैन के लिए टेंथ पास और मेल गार्ड के लिए टेंथ पास कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल है। मिनिमम आपकी ये है टेंथ और ट्वेल्थ, और मैक्सिमम आपकी हो सकती है ज़्यादा। इसमें अगर बात करूं जो वैकेंसीज हैं उसमें रिजर्वेशन आपको मिलेगी, तो जो अगर आपके पास जो है रिजर्वेशन वाला सर्टिफिकेट रिजर्व कैटेगरी वाला है, सिलेक्शन आपकी सिर्फ और सिर्फ मेरिट बेसिस पे होनी है। और यहाँ पे आपको जो डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे वो सारे यहाँ पे आईटीआई को छोड़ के बाकी सारे डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर्ड होंगे, इसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है, आपके पास होने अवेलेबल होने ज़रूरी है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एज लिमिट की, अठारह से लेकर सैंतीस साल तक के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, प्लस यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन तीन साल से लेकर दस साल तक की जो है मिलने वाली है। और इसी के साथ अलग पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी जिनके जो है कैंडिडेट उनको तेरह और PWD plus SC ST को पंद्रह साल की एज रिलैक्सेशन यहाँ पे है, ठीक है। और यहाँ पे ये नोटिफिकेशन जो है इसके साथ एक और नोटिफिकेशन होगा जो कि अभी आना है, जो कि जीडीएस की वैकेंसी के लिए है। तो टोटल यहाँ पे नाइन्टी थाउजेंड प्लस वैकेंसीज़ के लिए ये नोटिफिकेशन रहेगा, क्योंकि अभी जो एमटीएस की है, पोस्टमैन की है, मेल गार्ड की वैकेंसीज अभी आनी है जिनके लिए आपको अप्लाई करना होगा। और इसी में जीडीएस की वैकेंसीज भी आप ऐड कर लीजिए। तो ये नोटिफिकेशन अपकमिंग वैकेंसीज़ के लिए है जो कि अभी आना है और जल्द ही अनाउंस भी होगा। जैसे अनाउंस होगा मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा, आप उनके लिए अप्लाई जो है वो कर पाएंगे। बाकी और कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके लिए सभी तरह के लेटेस्ट रिक्रूटमेंट अपडेट जो है वो लेकर आता ही रहता हूँ। तो ये आज का नोटिफिकेशन है जो कि आउट किया गया है। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद जी।